गुद मॉनिंग प्यारे बच्चों हमारी आज की कहानी है बारिश के बाद बारिश अभी थमी ही थी जीनत और रामू बगीचे में घूमने गए उनकी नजर चिडिया के एक बच्चे पर पड़ी उसके पंक भीगे हुए थे दोनों सोचने लगे कि अब क्या किया जाए इसे धूप में रख देते हैं जीनत बोली रामू ने चिडिया के बच्चे को धूप में रख दिया उसने उसके आगे अनाज के कुछ दाने भी डाल दिये थोड़ी देर में चिडिया के बच्चे ने अपने पंक फड़ फड़ाए बह दाना चुगने लगा वे दोनों सोच में पड़ गए कि अब बच्चा अपने घर कैसे जाएगा तब ही वहां चिडिया की चीची की आवाज सुनाई दी आवाज सुनकर जीनत और रामू खुश हो गए ये देखें बच्चो जीनत और रामू दोनों चिर्या के बच्चे का कैसे ध्यान रख रहे हैं और कितने खुश हैं आशा करती हूँ आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी फिर मिलेंगे अगली कहानी के साथ अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बच्चो